हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा 8 सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत हमारे अतीत विषय का अध्याय 9 राष्ट्रीय आंदोलन का संगठन 1870 के दशक से 1947 तक। हम आपको बताएंगे इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर, लेकिन उससे पहले आइए देख लेते हैं एक झलक इस पाठ की, ताकि यहाँ पर जो आपको प्रश्नों के उत्तर बताए जाएंगे वे अच्छे से आपके समझ आ जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं अध्याय 9 राष्ट्रीय आंदोलन का संगठन 1870 के दशक से 1947 तक। तो बच्चों, आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, ये है आपका अध्याय 9 राष्ट्रीय आंदोलन का संगठन 1870 के दशक से 1947 तक। इस पाठ को आप यहाँ से पढ़ सकते हैं बच्चों, चाहे अपनी पाठ्य पुस्तक से, लेकिन एक बार इस पाठ को अवश्य पढ़ लें ताकि आपको पूरा पाठ अच्छे से समझ आ जाए और यहाँ पर जो आपको प्रश्नों के उत्तर बताए जाएंगे उन्हें आप अच्छे से समझ सकें। तो देख रहे हैं ना यहाँ पर, ये है आपका पूरा पाठ। आप वीडियो को रोक करके पाठ को पढ़ सकते हैं बच्चों, और जो यहाँ पर आपको फिर प्रश्नों के उत्तर बताए जाएंगे उन्हें आप अपनी नोटबुक में नोट करेंगे, उन्हें अच्छे से याद भी करें ताकि आपको परीक्षा के समय किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो देख रहे हैं ना, ये है आपका पूरा पाठ। इस पाठ में आपको काफ़ी कुछ जानकारी मिलेगी और काफ़ी इम्पोर्टेंट है बच्चों ये पाठ, इसलिए इसे अच्छे से पढ़ें और समझें। इसके बाद हम आपको बताएंगे इस पाठ के प्रश्न उत्तर। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं आप 1922 से उन्नीस सौ उनतीस की घटनाएं। तो इसी प्रकार से विभिन्न प्रकार की जानकारियाँ और घटनाओं के बारे में पूरी जानकारी आपको इस पाठ में मिल जाएगी। जैसे दांडी मार्च यहाँ पर है महात्मा गांधी का, और इसी प्रकार से अन्य यहाँ पर वीर लखन नायक को फांसी दे दी गई, देख सकते हैं आप यहाँ पर। इसके बारे में यहाँ पर आपको जानकारी दी गई है, तो आप इसका पूरा लाभ लें। और भारत छोड़ो और उसके बाद क्या स्थितियाँ थी ये आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। तो पूरा पाठ पढ़ें आप अच्छे से, मन लगाकर पढ़ें, और उसके बाद जो आपको यहाँ पर हम प्रश्नों के उत्तर बताने वाले हैं बच्चों, उन्हें भी याद करें। तो ये था आपका पूरा पाठ। इसके बाद पाठ के अंत में आपके लिए प्रश्न है यहाँ पर, जैसे देख सकते हैं आप यहाँ पर, फिर से याद करें। और यहीं से शुरू होता है हमारा अभ्यास प्रश्न उत्तर, जो कि हम आपको इनके उत्तर अभी बताने वाले हैं। तो देखते रहे आप लगातार वीडियो और जुड़े रहें हमारे साथ। तो चलिए शुरू कर लेते हैं, ज़्यादा देर न करते हुए जान लेते हैं इस पाठ के प्रश्न उत्तर।
तो बच्चों, आज का हमारा पाठ है राष्ट्रीय आंदोलन का संगठन 1870 के दशक से 1947 तक। और यहाँ पर जो है प्रश्न आपके फिर से याद करें। पहला प्रश्न है 1870 और 1880 के दशकों में लोग ब्रिटिश शासन से क्यों असंतुष्ट थे? तो उत्तर में क्या लिखेंगे आप? इस प्रकार से एक हेडिंग डालेंगे बच्चों और लिखेंगे असंतुष्ट होने के कारण। पॉइंट बना के लिखेंगे नंबर एक, नंबर दो। देख सकते हैं आप 1878 में आर्म्स एक्ट पारित किया, जिससे भारतीयों से अपने पास हथियार रखने का अधिकार छीन लिया गया। दूसरा पॉइंट लिखेंगे 1878 में वर्नाक्यूलर एक पारित किया गया। इसके द्वारा सरकार ने अपनी आलोचना का अधिकार छीन लिया। अगर किसी अखबार में कोई आपत्तिजनक चीज छपती थी तो सरकार उसकी प्रिंटिंग प्रेस सहित सारी संपत्ति जब्त कर सकती थी। और अगला तीसरा पॉइंट है यहाँ पर अठारह में सरकार ने इल्बर्ट बिल लागू करने का प्रयास किया, लेकिन अंग्रेजों के विरोध के कारण इसे वापस ले लिया गया। इस बिल के अनुसार भारतीय न्यायाधीश भी यूरोपीय नागरिकों के मुकदमों की सुनवाई कर सकते थे। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से आप पॉइंट बनाकर लिखेंगे पहले प्रश्न का उत्तर। और इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पर दूसरा प्रश्न। तो बच्चों यहाँ पर ध्यान दें आप, दूसरे प्रश्न में पूछा गया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किन लोगों के पक्ष में बोल रही थी। उत्तर में लिखेंगे, हेडिंग डालेंगे आप भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे, उसके बाद पॉइंटों में लिखेंगे बच्चों। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, नंबर एक, कांग्रेस ने उस समय सरकार और शासन में भारतीयों को और अधिक जगह दिए जाने के लिए आवाज़ उठाई। दूसरा पॉइंट लिखेंगे, शासन व्यवस्था के भारतीयकरण की मांग नस्लवाद के खिलाफ चल रहे आंदोलन का एक भाग थी, क्योंकि उस समय तक अधिकांश महत्वपूर्ण नौकरियों पर गोरे काबिज थे। तीसरा पॉइंट लिखेंगे बच्चों, कांग्रेस ने न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करने की मांग की। और चौथा पॉइंट लिखेंगे, आर एक्ट निर, निरस्त करने तथा अभिव्यक्ति व बोलने की स्वतंत्रता लोगों को दिए जाने की मांग की। राष्ट्रीय आंदोलन का संगठन 1870 1947 में एक सौ उनचास। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से ये जो यहाँ पर पॉइंट बना के आप इस प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। कौन सा मांगा था, ध्यान दें आप यहाँ पर, आर्म्स एक्ट निरस्त करने और अभिव्यक्ति व बोलने की स्वतंत्रता लोगों को दिए जाने की मांगा। कौन सा मांगा? राष्ट्रीय आंदोलन का संगठन 1870 से उन्नीस सौ सैंतालीस में एक सौ उनचास। ठीक है बच्चों, यहाँ पर बच्चों आप एक बार फिर से ध्यान दें, यहाँ पर आप कंफ्यूजन ना करें। यहाँ पर जो है चौथा पॉइंट है, आर्म्स एक्ट निरस्त करने तथा अभिव्यक्ति व बोलने की स्वतंत्रता लोगों को दिए जाने की मांग। यहाँ पर क्या लिखेंगे आप? मांग। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं मांगा है तो यहाँ पर लिखेंगे मांग, और उसके बाद यहाँ पर लिखेंगे फिर राष्ट्रीय आंदोलन का संगठन 1870 1947 में 159 यानी कि एक सौ उनचास। और इसके बाद अगला प्रश्न है बच्चों, तीसरा प्रश्न आपके लिए, पहले विश्व युद्ध से भारत पर कौन से आर्थिक असर पड़े? उत्तर में लिखेंगे भारत पर प्रभाव, और यहाँ पर जो है हेडिंग डालेंगे, पॉइंट में लिखेंगे फिर से, इस युद्ध के कारण ब्रिटिश भारत सरकार के व्यय में भारी बढ़ोतरी हुई थी। इस खर्चे को पूरा करने के लिए सरकार ने निजी आय और व्यावसायिक लाभ पर कर बढ़ा दिया था। दूसरा पॉइंट लिखेंगे, सैनिक व्यय में बढ़ोतरी तथा युद्ध सामग्री की आपूर्ति के कारण जरूरी चीज़ों की कीमतों में भारी उछाल आया और आम लोगों का जीवन मुश्किल हो गया। इसके बाद अगला पॉइंट लिखेंगे, इस युद्ध ने औद्योगिकीकरण वस्तुओं जैसे जूट के बोरे, कपड़े, रेल की पटरियां आदि की मांग बढ़ा दी। इन दिनों अन्य देशों में भारत आने वाले आयात में कमी आई थी, जिस कारण भारतीय उद्योगों का विस्तार हुआ। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से तीसरे प्रश्न का उत्तर आप लिख सकते हैं। और इसके बाद बात करते हैं चौथा प्रश्न है आपके लिए, और चौथे प्रश्न में कहा है 1940 के मुस्लिम लीग के प्रस्ताव में क्या मांग की गई थी? उत्तर में लिखेंगे 1940 में मुस्लिम लीग की मांग। 1940 के मुस्लिम लीग के प्रस्ताव में देश के उत्तर पश्चिमी और पूर्वी भागों में मुस्लिमों के लिए स्वतंत्र राज्यों की मांग की गई। इस प्रस्ताव में विभाजन या पाकिस्तान का जिक्र नहीं था। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से आप अपना उत्तर लिख सकते हैं। यानी कि ये है आपका चौथा प्रश्न और उसका उत्तर। ध्यान रखें बच्चों, यहाँ पर ये जो है इसको आप हेडिंग में लिखेंगे, इतना आप जो है इसको हेडिंग बनाएं 1940 में मुस्लिम लीग की मांग, और फिर यहाँ से लिखना शुरू करें। इसके बाद अगले प्रश्न है, आइए विचार करें से, ध्यान दें आप। और पांचवा प्रश्न है यहाँ पर, मध्यमार्गी कौन थे? वे ब्रिटिश शासन के खिलाफ किस तरह का संघर्ष करना चाहते थे? उत्तर में लिखेंगे मध्य मार्गी, हेडिंग डालेंगे, उसके बाद लिखेंगे पॉइंट बनाकर नंबर एक, कांग्रेस के प्रारंभिक नेता मध्यमार्गी थे। इन नेताओं में प्रमुख थे दादाभाई नौरोजी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, गोपाल कृष्ण गोखले आदि। इसके बाद संघर्ष का तरीका इनका क्या था, तो हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे संघर्ष का तरीका। पॉइंट में लिखेंगे इन नेताओं को विश्वास था कि अंग्रेज पढ़े लिखे सभ्य हैं, वे भारतीयों के दुख दर्द को समझेंगे तथा उन्हें दूर करेंगे। अगला है दूसरा पॉइंट बच्चों, ये नेता प्रार्थना पत्रों, अपीलों, याचिकाओं के द्वारा अपनी बात अंग्रेजों तक पहुंचाने तथा मनवाने में विश्वास रखते थे। तीसरा पॉइंट लिखेंगे, ये नेता सरकार के अत्याचारों, गलत नीतियों, दुष्प्रभावों से जनता को अवगत कराना चाहते थे। ठीक है, तो इस प्रकार से आप जो अपने पांचवें प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। बात करते हैं बच्चों यहाँ पर छठा प्रश्न है आपके लिए, और इसमें पूछा है कि कांग्रेस में आमूल परिवर्तनवादी की राजनीति मध्य मार्गी की राजनीति से किस तरह भिन्न थी। उत्तर में क्या लिखेंगे आप? उत्तर लिखेंगे अंतर। अंतर यानी कि जो भिन्नता इनमें आपस में क्या भिन्नता थी, या लिख सकते हैं आप अंतर में लिख सकते हैं, दोनों में अंतर बताना है। पॉइंट बना के लिखेंगे, नरमपंथी संघर्ष में शांतिपूर्ण तरीकों का को प्रयोग करना चाहते थे, जबकि गरमपंथी उग्र एवं क्रांतिकारी तरीका अपनाना चाहते थे। दूसरा पॉइंट लिखेंगे बच्चों, नरमपंथी यह मानते थे कि सरकार उनकी न्याय संगत मांगों को मान लेगी, जबकि गरमपंथी सोचते थे कि बिना किसी दबाव अंग्रेज उनकी मांग नहीं मानेंगे। तीसरा पॉइंट लिखेंगे, नरमपंथी प्रार्थनाओं, अपीलों और याचिकाओं में विश्वास करते थे, जबकि गरमपंथी उनके इस तरीके के विरोधी थे। तो यहाँ पर जैसे बच्चों आप देख सकते हैं, हेडिंग में आप लिखेंगे अंतर, और दोनों का अंतर है नहीं ये, गरमपंथी और नरमपंथी। ठीक है, तो इस प्रकार से आप यहाँ पर जो है उत्तर लिख सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर सातवां प्रश्न है बच्चों, और सातवें प्रश्न में पूछा है, चर्चा करें कि भारत के विभिन्न भागों में असहयोग आंदोलन ने किस किस तरह के रूप ग्रहण किए, लोग गांधी जी के बारे में क्या समझते थे। उत्तर में लिखेंगे आप, सबसे पहले हेडिंग डालेंगे असहयोग आंदोलन के कारण, और नंबर एक लिखेंगे खेड़ा यानी गुजरात में पाटीदार किसानों ने अंग्रेजों द्वारा थोप दिए गए भारी लगान के खिलाफ अहिंसक आंदोलन किया। दूसरा पॉइंट लिखेंगे बच्चों, तटीय आंध्र प्रदेश तमिलनाडु के भीतरी भागों में शराब की दुकानों की घेराबंदी की गई। तीसरा पॉइंट लिखेंगे, आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में आदिवासी और गरीब किसानों का विरोध औपनिवेशिक सरकार के वन संसाधनों पर उनके अधिकारों को बहुत सीमित करने के लिए था। और अगला पॉइंट लिखेंगे चौथा, पंजाब में सिखों के अकाली आंदोलन अपने गुरुद्वारों के पृष्ठ महंतों को हटाने लिए हटाने के लिए था। और पांचवा पॉइंट लिखेंगे, असम में चाय बागान मजदूरों ने अपनी तनख्वाह में बढ़ोतरी के लिए आंदोलन चलाया। छठा पॉइंट लिखेंगे बच्चों, लोग गांधी जी को एक तरह का मसीहा, एक ऐसा व्यक्ति मानते थे जो उन्हें मुसीबतों और गरीबी से छुटकारा दिला सकता है। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से आप ध्यान दें, सातवां प्रश्न ही आपका, और इसका उत्तर आप हेडिंग डाल के असहयोग आंदोलन के कारण लिख के और पॉइंटों में इस प्रकार से लिख सकते हैं। इसके बाद बच्चों बात करते हैं यहाँ पर आठवां प्रश्न आपके लिए, इसमें पूछा है गांधी जी के नमक कानून तोड़ने का फैसला क्यों लिया? जो गांधी जी थे इन्होंने नमक कानून तोड़ने का फैसला क्यों लिया? तो यहाँ पर जो है हेडिंग डालेंगे आप, नमक कानून तोड़ना, और उसके बाद पॉइंट बना के लिखेंगे। नंबर एक, उस समय नमक के उत्पादन और बिक्री पर सरकार का एकाधिकार था। दूसरा पॉइंट लिखेंगे, महात्मा गांधी और अन्य राष्ट्रवादियों के अनुसार नमक पर टैक्स वसूलना पाप है क्योंकि यह हमारे भोजन का अभिन्न अंग है। और तीसरा पॉइंट लिखेंगे बच्चों, 1930 में गांधी जी और उनके समर्थक साबरमती से 240 किलोमीटर दूर स्थित दांडी तक पैदल चलकर गए। वहां तट पर बिखरा नमक इकट्ठा करके सार्वजनिक रूप से नमक कानून का उल्लंघन किया। तो ध्यान दें आप बच्चों, यहाँ पर जो है आपके लिए तीसरा पॉइंट यहाँ से शुरू होता है। ध्यान दें आप, ये दूसरा पॉइंट है आपका, यहाँ से तीसरा पॉइंट शुरू हो जाएगा। 1930 में गांधी जी और उनके समर्थक साबरमती से 240 किलोमीटर दूर स्थित दांडी तक पैदल चलकर गए। वहां तट पर बिखरा नमक इकट्ठा करके सार्वजनिक रूप से नमक का कानून या नमक कानून का उल्लंघन किया गया। ठीक है बच्चों, ये किस प्रश्न का उत्तर है? आठवें प्रश्न का। इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर नौवां प्रश्न है आपके लिए, आप देख सकते हैं पाठ्य पुस्तक के अंत में। और नौवें प्रश्न में पूछा है 1937 से 1947 की उन घटनाओं पर चर्चा करें जिनके फलस्वरूप पाकिस्तान का जन्म हुआ। उत्तर लिख सकते हैं आप, पाकिस्तान का जन्म, और हेडिंग डाल के लिखेंगे। नंबर एक, 1937 में मुस्लिम लीग संयुक्त प्रांत में कांग्रेस के साथ मिलकर सरकार बनाना चाहती थी, परंतु कांग्रेस ने इस प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया, जिससे दोनों के बीच मतभेद गहरे हो गए। दूसरा पॉइंट लिखेंगे, 1940 में मुस्लिम लीग ने देश के पश्चिमोत्तर तथा पूर्वी क्षेत्रों में मुसलमानों के लिए स्वतंत्र राज्यों की मांग की और एक प्रस्ताव पारित किया। और अगला तीसरा पॉइंट लिखेंगे, 1946 के प्रांतीय चुनावी लीग को मुसलमानों के लिए आरक्षित सीटों पर अत्यधिक सफलता मिली, इससे लीग यानी पाकिस्तान की मांग पर कायम रही। और चौथा पॉइंट लिखेंगे, मार्च 1946 कैबिनेट मिशन की विफलता के बाद लीग ने पाकिस्तान की अपनी मांग मनवाने के लिए 16 अप्रैल 1946 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाने का आह्वान किया गया। और पांचवा पॉइंट लिखेंगे बच्चों, इसी दिन कलकत्ता में दंगे भड़के और मार्च 1947 तक हिंसा उत्तरी भारत के विभिन्न भागों में फैल गई। इसके बाद विभाजन का परिणाम सामने आया, एक नए देश यानी कि पाकिस्तान का जन्म हुआ। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से आप जो है लिख सकते हैं पाकिस्तान का जन्म किस प्रकार हुआ 1937 और 47 की उन घटनाओं पर चर्चा करें, जैसे यहाँ पर लिखा है प्रश्न नौवां प्रश्न है, इसका उत्तर आप यहाँ से लिख सकते हैं। और इसके बाद बच्चों ध्यान दें, आइए करके देखें, यहाँ पर कुछ एक्टिविटीज के लिए प्रश्न है। दसवां प्रश्न आप देख सकते हैं, पता लगाएं कि आपके शहर, जिले, इलाके या राज्य में राष्ट्रीय आंदोलन किस तरह आयोजित किया जा गया, किन लोगों ने उसमें हिस्सा लिया और किन लोगों ने उसका नेतृत्व किया।
आपके इलाके में आंदोलन को कौन सी सफलताएं मिली? तो इसका उत्तर आप स्वयं से लिखेंगे बच्चों, क्योंकि ये एक्टिविटी से संबंधित प्रश्न है और आप अपने इलाके के बारे में जानकारी यहाँ पर दे सकते हैं। तो इसके साथ ही बच्चों अगला प्रश्न देख लेते हैं यहाँ पर, ग्यारहवां प्रश्न यहाँ पर। और ग्यारहवें प्रश्न में पूछा है, राष्ट्रीय आंदोलन के किन्हीं दो सहभागियों या नेताओं के जीवन और कृतित्व के बारे में और अधिक पता लगाएं तथा उनके बारे में एक संक्षिप्त निबंध लिखें। आप किसी ऐसे व्यक्ति को भी चुन सकते हैं जिसका इस अध्याय में जिक्र नहीं आया है। ठीक है बच्चों, तो आपने पढ़ा होगा, पिछली कक्षाओं में पढ़ा होगा, जैसे कि वीर कुंवर सिंह के बारे में या किसी अन्य के बारे में आपने ऐसा पढ़ा है तो उसके बारे में आप चाहे तो अपने मन से लिख सकते हैं, चाहे उत्तर में इस प्रकार से लिख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं आप, नंबर एक वीर कुंवर सिंह, और वीर कुंवर सिंह के बारे में हेडिंग डाल के लिखेंगे आप, वीर कुंवर सिंह उन्नीस सौ सत्रह सौ सतहत्तर से अठारह सौ अट्ठावन। यहाँ पर लिख सकते हैं आप, सन भी लिख सकते हैं, सत्रह सौ सतहत्तर से अठारह सौ अट्ठावन। बिहार राज्य में आरा के निकट जगदीशपुर के एक जमींदार थे। भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के दौरान अस्सी वर्ष की आयु में उन्होंने दानापुर में संग्राम की कमान संभाली और दो दिन बाद आरा पर कब्जा कर लिया। तेईस अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को जगदीशपुर के निकट लड़, लड़ गए। अपने अंतिम युद्ध में उन्होंने कैप्टन ली ग्रैंड की सेना को हराया और 26 अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठावन को अपने गांव में उनकी मृत्यु हो गई। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से आप वीर कुंवर सिंह के बारे में लिख सकते हैं या और अधिक जानकारी आप चाहें तो इनके बारे में ढूंढें और उसे लिखें। दूसरा लिख सकते हैं आप, जैसे कि सरोजिनी नायडू के बारे में हेडिंग डालें सरोजिनी नायडू, उसके बाद लिखें भारत कोकिला सरोजिनी नायडू। इनका जो है समय था तेरह फरवरी से तेरह फरवरी अठारह सौ उन्नासी से दो मार्च उन्नीस सौ उनपचास तक। एक विशिष्ट कवयित्री और अपने समय की महान वक्ताओं में से थी। अठारह सौ अट्ठानबे में उनका विवाह गोविंद राजुलू नायडू से हुआ, जो पेशे से डॉक्टर थे। उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की। नमक सत्याग्रह एवं उसके बाद के अन्य संघर्षों में उनकी अग्रणी भूमिका रही। वह कई वर्षों तक राष्ट्रीय महिला सम्मेलन की अध्यक्षा रही। इससे जुड़े स्वयंसेवकों को प्रशिक्षण देती रही। वह उन्नीस सौ सैंतालीस में यूनाइटेड प्रोविंस यानी कि वर्तमान जो उत्तर प्रदेश में है कि गवर्नर नियुक्त होने वाली प्रथम महिला थी। तो इस प्रकार से आप सरोजिनी नायडू या वीर कुंवर सिंह के बारे में भी जानकारी और ज़्यादा जुटा सकते हैं और उसे अपने उत्तर में लिख सकते हैं। इसके साथ ही बच्चों यहाँ पर इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर समाप्त होते हैं। आप ध्यान दें, आज हम यहाँ पर जानकारी ले रहे थे राष्ट्रीय आंदोलन का संगठन पाठ नौ था आपका 1870 के दशक से उन्नीस सौ सैंतालीस तक। इसके बाद मिलते हैं अगले अध्याय में बच्चों। इसी प्रकार लगातार देखते रहें वीडियो और जुड़े रहें हमारे साथ। आपका दिन शुभ हो।